नमस्कार, scn sujla में आपका स्वागत है। मैं हूं shiv kumar tiwari. एक बार पुनः आपको sujangarh की बाल भारती इंटरनेशनल स्कूल का दृश्य दिखा रहे हैं, जहां पर इस समय राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का आज दूसरा दिवस समापन समारोह होने वाला है। और इसमें आप देख रहे हैं ये जो प्रतिस्पर्धा है इसको फुमसे कहते हैं। ये ताइक्वांडो का एक रूप है जिसमें इसमें जो स्टाइल होती है उसके बारे में बच्चों को सिखाया जाता है और ये भी एक प्रतियोगिता का रूप है। आइए आज दूसरे दिन के कार्यक्रम का अवलोकन करते हैं।
Shakti Rajpurohit,
बहुत जोरदार मुकाबला आप देख रहे हैं यहाँ पर ताइक्वांडो का,
Shakti Rajpurohit come near arena number three octagon.
अरे शक्ति भाई साहब, ओ शक्ति भाई साहब, कहाँ जहाँ कहीं पे भी हैं प्लीज।
एक दूसरे पर जोरदार हमले। ये फाइट की स्टाइल बताई जा रही है। ये ताइक्वांडो का ही दूसरा रूप है जिसकी स्पर्धा इस समय चल रही है। जजेस आप देख रहे हैं, अवलोकन कर रहे हैं।
जितने भी कोचेस, प्लेयर्स और ऑफिशियल स्टाफ हैं, जाकर के लंच कर लें।
बहुत अच्छा अंदाज है, सभी तालियां बजा रहे हैं। फुमसे स्पर्धा इस समय चल रही है। इसमें फाइट नहीं होती है, फाइट की जो स्टाइल होती है उसका प्रदर्शन करना होता है। किस तरह कितनी सफाई से आप करते हैं इस पर इसमें प्राइज दिए जाते हैं।
लगता है शक्तिमान गिनीज के अंडर में कहीं बैठा बैठा हुआ है। हेलो शक्तिमान भैया, Shaktimaan,
बाल भारती इंटरनेशनल स्कूल sujangarh में राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता हो रही है। इसमें फुमसे का कार्यक्रम चल रहा है। प्रतिस्पर्धी अपने अंदाज जजेस के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। इधर ये सीनियर्स की फाइट चल रही है। तगड़ा मुकाबला आप देख रहे हैं। जोरदार हमले एक दूसरे पे किए जा रहे हैं।
Junior boy will between Bhavesh Kevlani from Sawai Madhopur, blue chest guard, and Vijayant Singh from Sikar, red chest guard. And after that, Harshvardhan Singh from Dholpur, blue chest guard, and Aditya Jangid from Jhunjhunu A, red chest guard.
गिरा दिया आप देख रहे हैं खिलाड़ी को।
So they report in arena number four.
Dausa और भरतपुर की टीम अपना
पंच से चल, पंच से। हाँ बस बस, ये चलता रे चलता रे, बस बस चलता रे। हो गया हो गया, आजा आजा।
एट के जी जूनियर वर्ग में मुकाबला हो रहा है।
कमरे खाली।
सीकर सीकर और सवाई माधोपुर के बीच मुकाबला शुरू हो रहा है अड़सठ किलोग्राम कैटेगरी में और फाइट शुरू हो रही है।
कोचेज से मेरी रिक्वेस्ट है अपने अपने बैग और जो भी टीम प्रस्थान कर रही है वो प्लीज रिसेप्शन पे आकर अपना चेक गेट पास बनवा लें।
जबरदस्त हमले आप देख रहे हैं एक दूसरे पर। ये आप देख रहे हैं, गिरा दिया इस बार। सीकर रेड चेस्ट गार्ड में है, Sawai Madhopur blue chest guard में।
जिन्होंने टोकन लिया है।
सेकंड राउंड के लिए दोनों खिलाड़ी फिर से आ रहे हैं।
All B B I security volunteers,
पहला राउंड में सवाई माधोपुर के खिलाड़ी ने बाजी मारी है।
junior boys and E Vijay from Sikar, blue chest guard, and Harshvardhan Singh from Dholpur, red chest guard.
देखते हैं सीकर के खिलाड़ी इस राउंड में किस तरह से वापसी करते हैं।
Report in arena number four. B B I Volunteers, science, commerce, arts, please be on.
Sawai Madhopur खिलाड़ी वो इस बार सीकर ने हमला किया है। बहुत फुर्तीले हैं दोनों खिलाड़ी, आप देख सकते हैं। तगड़ा मुकाबला है और ये फाइट खत्म हो गई है। और ये देखिए सवाई माधोपुर ने बाजी मार ली है। और अभी सवाई माधोपुर के जिस खिलाड़ी ने जीता है वो फाइनल खेल रहा है। बहुत तगड़ा खिलाड़ी है ये रेड चेस्ट गार्ड में।
के पास है क्या? फोर्टी एट,
जयपुर और सवाई माधोपुर के बीच मुकाबला हो रहा है।
किसके पास है जूनियर मेल?
और बता दूं दोनों ही सवाई माधोपुर के हैं, जयपुर का नहीं है।
आप सभी ध्यान से सुनिएगा कि हमें पांच बजे आप सबको विदाई देनी
और पैंसठ किलोग्राम कैटेगरी में रोनी काफ़ी भारी पड़ रहे हैं।
और आज रात की
फाइनल है ये, दोनों सवाई माधोपुर के खिलाड़ी हैं। मनोज और रोनी के बीच, दोनों एक ही गांव के हैं, एक ही जिले के हैं। फाइनल गोल्ड मेडल के लिए हो रहा है ये मैच। बहुत ज़बरदस्त अटैक एक दूसरे पर करते हुए
अनूप चतुर्वेदी जी, बंटी जी, भोजराज, भोजराज टोकन है क्या तेरे पास?
और ज़बरदस्त हमला।
बीकानेर वाले तो देता क्यों नहीं है मेरे भाई? नहीं है बंटी सर के पास।
रोनी नाट्यगत के हैं लेकिन फुर्ती बहुत है उनमें। ये देखिए, और इस बार गिरा दिया रोनी ने, चोट लगी है। एक ही जिलों के और ये मैच हो गया है यहाँ पर। देखिए दोनों दोस्ताना दिखाते हैं यहाँ पर।
कैडेट मेल बॉयज इधर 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 उधर उधर
और फुमसे का प्रदर्शन हो रहा है। एक लड़का और एक लड़की प्लेयर हैं, जोड़े से कर रहे हैं।
Cadet male thirty three K G, gold goes to Sumit Kota, silver goes to Samyak Jaipur, bronze goes to Harshit Kota and again bronze goes to Inderjeet Singh.
दूसरी टीम आ चुकी है फ्लोर पर।
हम दो बार अनाउंस नहीं करूंगा, एक बार बोल दिया आ जाना ऊपर, और इधर आके कोई नहीं पूछेगा मेरा है कि नहीं है, तुमसे बेहतर कोई नहीं जानता तुम्हें, तो अपना ध्यान रखना। Thirty three K G Sumit Kota gold, Samyak Jaipur silver, Harshit Kota bronze, Inderjeet Kota bronze.
पुमसे का प्रदर्शन हो रहा है।
और बेटा क्या रंग बिरंगे कपड़ों में आए हो तुम हैं?
ये मेडल सेरेमनी आप देख रहे हैं। गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल वितरित किए जा रहे हैं यहाँ पर।
और बड़े हो गए तुम्हें हर काम हम कह के नहीं करवा सकते। हाँ जी, चारों
मेडल सेरेमनी आप देख रहे हैं। अड़तीस किलोग्राम कैटेगरी में कोटा ने जीता है गोल्ड मेडल।
ब्रॉन्ज दो है जी, दौसा वाले निकल लिए।
बाल भारती इंटरनेशनल स्कूल का दृश्य आप देख रहे हैं।
दौसा का कोई भी कोच खिलाड़ी प्लेयर हो यहाँ तो आकर मुझसे मिले।
प्रिंसिपल मधु शेखावत और डायरेक्टर बागीर पचार जी आप देख रहे हैं मेडल पहना रहे हैं बच्चों को।
क्या नाम है बेटे? सागर कौन है ये?
चालीस किलोग्राम कैटेगरी में कोटा ने गोल्ड जीता है और बीकानेर ने ब्रॉन्ज और सिल्वर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Under forty five K G Saini Jaipur,
अड़तालीस किलोग्राम कैटेगरी में medal प्रदान किए जा रहे हैं।
Anuj Saini Jaipur.
जयपुर ने गोल्ड जीता है इसमें।
सब आपका क्या बच्चा अनुज सैनी कहाँ है भैया?
उनचास में कोटा ने गोल्ड जीता है। दौसा ने रजत और सिल्वर जीता है चुरू ने।
ये
सत्तावन कैटेगरी में मेडल प्रदान किया जाने। झुंझुनू ने गोल्ड जीता है, दौसा ने सिल्वर, सीकर ने ब्रॉन्ज। इकसठ किलोग्राम कैटेगरी में झुंझुनू ने गोल्ड जीता है, भरतपुर ने रजत।
Mayank Jhunjhunu
पैंसठ किलोग्राम कैटेगरी में पदक दिए जा रहे हैं। Sawai Madhopur gold, Bharatpur silver.
over sixty five cadet में
पैंसठ से ऊपर कैटेगरी में जयपुर ने गोल्ड, भरतपुर ने रजत और बीकानेर ने कांस्य पदक जीता है।
कैडेट मेल खत्म हो चुके हैं, सारे मेडल्स दिए जा चुके हैं, फीमेल के भी दे दिए, जूनियर मेल फीमेल इवेंट के बाद।
प्राचार्य मधु शेखावत और डायरेक्टर भाग्यजी पचार सभी को मेडल पहना रहे हैं।
अब कैडेट मेल पुमसे इंडिविजुअल,
फुम्पू के अवार्ड दिए जा रहे हैं। मेडल सेरेमनी हो रही है बी बी I S में राज्य स्तरीय
चलिए पुमसे इंडिविजुअल।
ताइक्वांडो प्रतियोगिता की। बी बी I S की वॉलंटियर्स टीम आप देख रहे हैं, जिन्होंने इस भव्य आयोजन को सफल बनाया है। ये बी बी I S की वॉलंटियर्स टीम है जिनका बहुत बड़ा योगदान रहा है इस आयोजन की सफलता में। और इन सब की प्रेरणा स्रोत मधु जी शेखावत, जो कि हर कार्य के लिए मोटिवेट करती है बच्चों को। बॉयज़ एंड गर्ल्स की ये वॉलंटियर्स टीम है जिन्होंने दिन रात एक किया इस आयोजन को सफल बनाने के लिए। और सभी इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं ये। क्लास इलेवेंथ के ये सारे युवा युवक और युवतियाँ जिन्होंने बहुत अच्छी मेहनत की इस आयोजन को सफल बनाने में। बी बी I S में राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का आज समापन हो रहा है और तमाम कैटेगरीज के जो फैसले हो चुके हैं। अभी यहाँ पर पुरस्कार वितरण समारोह होने वाला है। मैं बहुत सारे युवा हैं जो खिलाड़ी हैं जो यहाँ पर आए हैं, उनसे बातचीत करना चाहूँगा। क्या नाम है आपका?
हर्षिता शेखावत।
बिल्कुल, आपका कैसा रहा प्रदर्शन?
मेरे तीन सिल्वर है,
तीन सिल्वर, उसके अलावा
अभी नहीं है और कुछ।
कैसा लगा यहाँ पर आपको
अच्छा लगा, कंपटीशन बहुत टफ है यहाँ का,
और व्यवस्था कैसी रही बी बी I S की यहाँ पर?
बहुत अच्छी थी।
अच्छा, ये इस खेल से आप कब जुड़ी है, कितने साल हो गए?
मेरे को चार साल होने वाला है।
चार साल हो गए।
हाँ,
तो चार साल के दौरान आपको बड़ी सफलता क्या मिली?
मेरे को इंटरनेशनल ओपन इंटरनेशनल ब्रॉन्ज है और ऑफिशियल नेशनल में ब्रॉन्ज है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मनोज कुमार है सर।
आपका प्रदर्शन कैसा रहा यहाँ पर?
मेरा काफ़ी अच्छा रहा सर, बहुत मज़ा आया खेल के, और यहाँ जो जो भी है व्यवस्था वो भी बहुत बढ़िया है।
और खाना वाना सभी बढ़िया है, रुकने की व्यवस्था सभी बढ़िया है सर।
कितने वर्षों से खेले हैं?
मैं छः साल का तब से खेल रहा हूँ सर।
कहाँ तक पहुँच चुके हैं इस खेल के माध्यम से?
मैं साई में रह चुका हूँ चार साल तक और इंटरनेशनल खेल चुका हूँ, ब्रॉन्ज मेडल है कोरिया में। हाँ sir, sports authority of India में रहता हूँ सर।
आप सुन रहे हैं, इस खेल में युवाओं का काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है और इस खेल में सबसे बड़ी चीज़ है कैरियर है, क्योंकि ये खेल एशियन गेम्स और ओलंपिक में है और इसलिए युवा चाहते हैं कि इस खेल के माध्यम से वो अपना करियर बनाए। और स्टेट लेवल का टूर्नामेंट था और खिलाड़ियों का प्रदर्शन बहुत ही शानदार रहा। देर में समापन समारोह होने वाला है, पुरस्कार वितरण समारोह, जिसमें ये ट्रॉफियाँ प्रदान की जाएगी। भरतपुर और दौसा के बीच अंडर अड़तालीस का मुकाबला हो रहा है। Bharatpur blue chest red chest guard और दौसा ब्लू चेस्ट गार्ड, और ये फाइटिंग शुरू हो चुकी है
जाओ भाई फाइनल वाले जाओ
और गिरा दिया है खिलाड़ी को।
फिफ्टी नाइन ये boys final bout court number four में जाइए, कोर्ट नंबर फोर में जाइए आप लोग।
बहुत ही खतरनाक खेल है जिसमें चोट लग सकती है, इसलिए आप देख रहे हैं पूरे शरीर पर गार्ड लगे होते हैं। ये देखिए किस ज़बरदस्त ढंग से छाती पे वार किया था और खिलाड़ी ने कह दिया कि वो नहीं खेल पाएंगे आगे, और दौसा ने मैच जीत लिया है। छाती पे चोट लगी थी खिलाड़ी को। और इसी बीच जयपुर और सीकर के बीच मुकाबला शुरू हो चुका है। रेड चेस्ट गार्ड जयपुर और blue chest guard Sikar, under fifty kilogram category. ये देखिए सर पे हमला किया था, हेलमेट खुल गया। ये देखिए जयपुर के खिलाड़ी ने पटक दिया इस बार, और एक बार फिर से सीकर के खिलाड़ी को गिरा दिया है। जयपुर का खिलाड़ी काफ़ी भारी पड़ रहा है इस मैच में, जयपुर भारी पड़ता हुआ। दूसरा राउंड शुरू होता हुआ, फिर गिरा दिया है सीकर के खिलाड़ी को। जयपुर काफ़ी भारी पड़ रहा है मुकाबले में। बहुत ज़बरदस्त हमला जयपुर का। राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता बी बी आई sujangarh में आयोजित हो रही है और बाहर निकाल दिया है जयपुर ने सीकर के खिलाड़ी को।
जयपुर ने मुकाबला जीत लिया है। और यहाँ पर एक मुकाबला पैंसठ किलोग्राम वर्ग में सीकर और धौलपुर के बीच मुकाबला चल रहा है। सीकर ब्लू चेस्ट गार्ड और Dholpur red chest guard.
Harsh Chaudhary Sikar blue chest guard, Arvind Kumar Jaipur red chest guard, court number one. Next fight court number one, Ramesh Yadav Kota blue chest guard, Chandan Singh Tanwar Jaipur red chest guard. Please get ready, reporting court number one. Under forty five Priyanshu Kumawat Jaipur blue chest guard, Aditya Shri Ganganagar red chest guard, reporting court number four. Next bout
रक्षात्मक खेल रहे हैं दोनों खिलाड़ी, हमले कम कर रहे हैं, बचाव की मुद्रा में है दोनों ही। यहाँ पर एक तगड़ा मुकाबला हो रहा है पैंतालीस किलोग्राम कैटेगरी में। बहुत आक्रामक दोनों खिलाड़ी, जबरदस्त हमले करते हुए एक दूसरे पर। आप देख रहे हैं बहुत आक्रामक है दोनों ही।
junior pool से जूनियर
जयपुर सवाई माधोपुर के बीच मुकाबला हो रहा है।
कोर्ट नंबर टू में पहुंच जाए। जूनियर का पूल से शुरू हो गया है, जल्दी करिए।
देख रहे हैं हर मैच में खासी भीड़ उमड़ रही है दर्शकों की।
Court number next bout blue chest Harsh
ये कोटा के खिलाड़ी हैं और ये Bikaner के red chest guard में जबरदस्त मुकाबला है ये।
Tushar Tushar Bishnoi Shri Ganganagar Sameer Verma Bharatpur for next bout.
Kota blue chest guard, Bikaner red chest guard. Fight शुरू होती हुई गिरा दिया आप देख रहे हैं बीकानेर के खिलाड़ी को एक ही बार में। बहुत जबरदस्त हमले कर रहा है, बहुत भारी पड़ रहा है।
जोरदार फाइट आप देख रहे हैं। जीत गया खिलाड़ी विकास ढाका ने मैच जीत लिया है
बधाइयाँ देते हुए इनको सभी तालियां।
कोटा से। फुमसे में हर्षिता कंवर को सिल्वर मेडल दिया जा रहा है। अड़तालीस किलो में ये फाइनल मुकाबला चल रहा है। ओ
छोरा चीज है चीज, बर्गर में डाल वाली।
Ramesh Yadav blue red chest guard, please get ready. Kota.
Jaipur Bikaner के बीच मुकाबला है। ब्लू चेस्ट गार्ड जयपुर है और रेड चेस्ट गार्ड है बीकानेर। आप देख रहे हैं विनोद समाज सेवी विनोद जी गोठड़िया से परिवार मैच का आनंद ले रहे हैं। जोरदार फाइट जयपुर और बीकानेर के बीच हो रही है। फाइनल मुकाबला है अड़तालीस किलोग्राम में। दूसरे राउंड का कॉल हो चुका है। जयपुर बीकानेर के बीच ये फाइनल है। ब्लू चेस्ट गार्ड में बता दूं जयपुर है, रेड में बीकानेर। और जयपुर के खिलाड़ी गिर गया इस बार, संतुलन खो गया था। और इस बार कुश्ती का सा नज़ारा, सीकर के खिलाड़ी को पटका जयपुर ने, माफी चाहता हूँ बीकानेर के खिलाड़ी को। जयपुर बीकानेर के बीच है मुकाबला।
और इस बार बीकानेर के खिलाड़ी का हमला जोरदार, छाती पर वार किया जयपुर के। फाइनल मुकाबला ये गोल्ड और सिल्वर के लिए।
Hello Ramesh Yadav Kota, red chest guard, please get ready.
Result घोषित होने वाला है
Guest के सामने आपकी बाउट होगी।
और
और सुमित भरतपुर ब्लू चेस्ट Aditya Shri
देखते हैं कौन जीता है। और जयपुर ने जीत लिया है,
red chest guard court number four में please.
जयपुर जीत गया है। और यहाँ पर फुमसे का प्रदर्शन हो रहा है। राष्ट्रीय स्तर के प्लेयर हैं ये।
Next bout Tushar Bishnoi.
Ananya Singh हैं जो कि जयपुर से हैं, जिन्होंने भी फुमसे का प्रदर्शन यहाँ पर किया है।
Junior female जितने भी कैडेट फीमेल जूनियर गर्ल्स हैं,
अब भरतपुर की नीना शर्मा प्रदर्शन कर रही है, व्यक्तिगत स्पर्धा है ये।
आमंत्रित करता हूँ श्री संपत जी सोनी साहब, ज्योति ज्योति सैनी जयपुर
बयालीस के फुमसे में तीनों कैटेगरी के मेडल प्रदान किए गए हैं।
नहीं, ऊपर कहीं नहीं जाना।
सेवन किलोग्राम कैटेगरी में अवार्ड दिए गए हैं तीनों कैटेगरी में।
Vanshika Sharma Churu gold medal,
अंडर उनचास में Vanshika Churu ने गोल्ड मेडल जीता है,
Ashna Lagpal आ जाओ बेटा, चारों
अदिति ने गोल्ड जीता है सत्तावन में और चूरू की प्लेयर ने रजत पदक जीता है।
मान्या आपको लेना।
राजावत ने जीता है गोल्ड मेडल उनसठ किलोग्राम कैटेगरी में।
Sixty three K G Seema Punia Churu, Drishti Jaipur gold, Riya Priya Jaipur silver, Ritika
तिरासी में Jaipur ने गोल्ड जीता है। अड़सठ कैटेगरी में चूरू ने रजत पदक जीता है। मेडल सेरेमनी इस समय चल रही है। फुमसे के individual
first palace, Payal Kanwar, Harshini Joshi, Shabina Khan.
medal दिए जा रहे हैं। फुमसे के तीन गोल्ड मेडल दिए जा रहे हैं।
Sir ये पूमसे में है तीनों।
जगह तीन सिल्वर मेडल प्रदान किए जा रहे हैं। कैटेगरी के रजत
Jai Melinda, Tanishka Melinda, gold, silver goes to individual में एक लड़का एक लड़की अलग अलग और ग्रुप में कोई और रुचि दोनों आ जाओ।
कांस्य पदक प्रदान किए जा रहे हैं, bronze medal दिए गए हैं। पैर पुमसे का अवार्ड दिया जा रहा है। और मानसी को ब्रॉन्ज मेडल दिया जा रहा है, कांस्य पदक।
लक्ष्य वशिष्ठ
तीन कैटेगरी के सिल्वर मेडल दिए जा रहे हैं।
जूनियर मेल
उनसठ कैटेगरी में तीनों मेडल पहना गए हैं। अखिलेश और रमेश कोटा के बीच आखिरी फाइट है ये इस प्रतियोगिता की।
तालियां बजा करके जोरदार
अखिलेश ब्लू चेस्ट गार्ड में और रमेश रेड चेस्ट गार्ड में
नहीं बजा तालियां नहीं बजी हैं।
फाइट शुरू की जा रही है अतिथियों के द्वारा। आखिरी फाइट दो दिवसीय प्रतियोगिता की
ब्लैक कलर का और एक
फाइट शुरू होती हुई अखिलेश और रमेश के बीच। ओ, अखिलेश को गिरा दिया रमेश ने। कोटा के खिलाड़ी हैं, खतरनाक हमला। ओ, बहुत ज़बरदस्त फाइट हो रही है। गोल्ड मेडल के लिए फाइट है। Blue chest guard Akhilesh, red में रमेश। लातों से एक दूसरे पर हमले।
एक ब्लैक कलर का अपर और था कोर्ट नंबर फोर में, किसी ने उठाया है प्लीज दे दीजिए, हमारे एक ऑफिसर का है, किसी ने लिया है तो प्लीज दे दीजिए, ठंड का मौसम है।
ओ, आप गिर गए इस बार रमेश, संतुलन खो दिया था। पहला राउंड हुआ है, अभी स्कोरर स्कोर दे रहे हैं रेफरी को। दूसरा राउंड शुरू होता हुआ सर पे वार किया है, इसमें सबसे ज़्यादा अंक मिलते हैं। काफ़ी अच्छा मुकाबला दोनों खिलाड़ियों के बीच। पूरी प्रतियोगिता की ये आखिरी फाइट हो रही है। आखिरी दौर में फाइट अब।
जोरदार फाइट हो रही है ताइक्वांडो। और फिर से गिर गए रमेश इस बार। राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता बी बी I S में हो रही है, फाइट हो चुकी है, इसको देखा जा रहा है। कोटा के रमेश अच्छी फाइट की इन्होंने। ये दौसा के माफ़ी चाहता हूँ, और दौसा के अखिलेश जीत गए हैं कोटा के खिलाफ। दोनों कोटा के नहीं थे, दौसा के खिलाड़ी थे अखिलेश जो जीत गए हैं। ये देखिए खुशियाँ मनाई जा रही हैं दौसा के खेमे में, और अखिलेश को उठा लिया है कंधों पर। बालाजी नंग इंस्टीट्यूट के इस टीम को सम्मानित किया जा रहा है जिन्होंने मेडिकल सेवा उपलब्ध करवाई पूरे टूर्नामेंट में, उनका सम्मान किया जा रहा है।
आपके लिए है।
बागी जी प्रचार और लक्ष्मण जी खिलाड़ी सम्मानित कर रहे हैं।
मेडिकल की टीम है बेटा, थोड़ी तालियां अच्छे से बजा दो।
चिकित्सा सेवा उपलब्ध करवाई आपने।
हाँ, डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी ऊपर आ जाओ।
बाल भारती इंटरनेशनल स्कूल में आयोजित राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का समापन समारोह इस समय हो रहा है। आज आखिरी दिन आपने देखा बहुत सारे फाइनल मैच खेले गए और सभी गोल्ड,
सर ऊपर ही बैठे हैं, दिनेश सर
Volunteers, just in left side of left
रजत और सिल्वर मेडल यहाँ प्रदान
Bharatpur वाले
side of
किए जा रहे हैं।
बीकानेर से।
आपने देखा चूरू की टीम ने काफ़ी गोल्ड मेडल जीते हैं, इसके अलावा सिल्वर मेडल और कांस्य पदक पर भी उन्होंने कब्जा किया है।
मैं सारे डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरीज के नाम ले रहा हूँ, ऊपर आ जाओ प्लीज।
फिलहाल अब आप देख रहे हैं सभी इंडिविजुअल प्राइज, उसके बाद टीम जो प्राइज हैं वो भी यहाँ पर प्रदान किए जा रहे हैं।
District secretary Churu, okay,
district secretary का सम्मान किया जा रहा है, सुमन राठौड़ को अवार्ड दिया गया है, चूरू से हैं, एक एक जिला के आ रहे हैं सभी।
sir Dashrath Singh ji sir, Mohammad Rais sir Kota,
That's okay.
युवा बुजुर्ग है सबसे। <laughs> कैसे आपको रेफरीज को रामवीर अमीर जी जी
रेफरीज और स्कोरर्स का सम्मान हो रहा है।
All the referee के लिए है। देखिए हम जानते हैं हम जो ऑनर कर पा रहे हैं
निखिल तोमर जी, निखिल दीपक रॉय, कमलेश भाई, दीपक महावत चोरू से रेफरी है। मेरी जो कैमरामैन है वो मेरे वाले साथ कहाँ है? और ये हमारी बोली बहुत बहुत कोऑपरेट किया बेटा।
ताइक्वांडो टीम ऊपर आ चुकी है, हरकतें करते हैं। नहीं सर, नो ट्रीट कर रहे थे, I love इसमें थे, एक मिनट, कोई गुस्सा नहीं दिखाया।
नहीं तो जोरदार तालियां बजाओ इनके लिए। जिन जिन ने चाय पिलाई है, आपने मुझे एक छोटा मोदी नजर आया देश की उस चाय, बढ़िया शाबाश।
बी बी I S के बच्चे हैं जिन्होंने सहयोग किया।
सुबह सब In the school.
Okay. Junior female Ananya Singh, Jaipur from R K Academy. Yes, Malina and Ananya Singh. Silver goes to Bhuvan Agarwal and Ritik Kajal from Bharatpur.
बेटा please,
Jaipur gold.
पुमसे के गोल्ड मेडल दिए जा रहे हैं तीनों वर्ग के,
Junior female group.
silver medal, please get ready team.
Silver medal Kajal, Ruchi and Hina.
Thank you.
तीनों कैटेगरी के सिल्वर मेडल दिए जा रहे हैं पुमसे के। के ब्रॉन्ज मेडल चूरू की टीम को अतिथियों का स्मृति चिन्ह देकर सम्मान किया गया है।
चलिए इस फोटो के बाद जूनियर मेल
घड़ियां दी गई है सभी को। कार्यक्रम का संचालन करने वाले शक्ति का सम्मान किया जा रहा है।
इसकी ये बहुत अच्छी बात है कि इसे खुश
forty eight K D Jaipur आ जाइए बेटा।
फाइव कैटेगरी में तीनों पदक दिए जा रहे हैं। राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का समापन समारोह देख रहे हैं आप।
Under sixty three junior male gold goes to स्थान में सत्ता ही लेके
अड़सठ कैटेगरी के तीनों मेडल प्रदान किए गए हैं।
सुजीत। सिल्वर सागर झुंझुनू।
इस प्रांगण में विराजमान आप सभी का मैं अभिनंदन करता हूं और विशेष रूप से आदरणीय भागीरथ जी पचार साहब का और मधु शेखावत जी का। राजस्थान अपने आप में अपनी अनूठी पहचान लिए हैं। किसी व्यक्ति ने राजस्थान की महिमा लिखने की कोशिश की, उसने एक पन्ने पर यह लिखा कि महाराणा प्रताप हुए, उसने एक पन्ने पर यह लिखा कि पन्ना धाई हुई, और बहुत सारी बातें उसने लिखी। फिर उसे लगा कि ये बात जमी नहीं, उसने सब कुछ काटा और केवल एक पन्ने पर यह लिखा राजस्थान। यानी हम जिस प्रदेश से आते हैं वह प्रदेश त्याग, तपस्या और वीरता की भूमि है, और ऐसी अपने आप में हमारे नए भविष्य का अच्छा निर्माण करने का एक सुखद संकेत है। जिन विद्यालयों ने यहाँ भाग लिया, जिन बच्चों ने यहाँ भाग लिया, मैं उन सब के प्रति हार्दिक शुभकामनाएं ज्ञापित करता हूँ और आशा करता हूँ।
भले ही राजनीति में कितना भी कहते होंगे हिंदुत्व हिंदुत्व हिंदुत्व, लेकिन आज अगर हम भारतीयों का कोई वजूद है तो केवल इसलिए है कि चित्तौड़ में एक बेटा पैदा हुआ था जिसे लोग महाराणा प्रताप के नाम से जानते हैं। अगर वो ना
मेडल्स एंड आपकी ट्रॉफीज बेस्ट प्लेयर्स की डिक्लेयर हो। I would like to say, I don't like to say sorry, हाँ, but even then I feel like saying sorry अभी, क्योंकि बच्चे हो तो जितने बच्चों को डांट खानी पड़ी एक्सेप्ट जयपुर के कुछ बच्चे, मैं उनको कहते ही सॉरी नहीं बोलूंगी, वो लोग हैं ही गंदे। सर्टिफिकेशन कि अपने बच्चों को ये समझा के लाएं कि जब हम कहीं और जाते हैं तो अपने घर के संस्कार साथ लेके जाते हैं। वहाँ किसी टीम, किसी डिस्ट्रिक्ट की बात नहीं होती है, इंडिविजुअल आपके अपनी हरकतों की बात होती है। तो अपने संस्कार जब यहाँ दिखाते हैं तो थोड़ी सी खूबसूरती से दिखाइएगा ताकि हम आपका सम्मान कर सकें। और उसके अलावा बेटा Being a teacher डांटना हमारा हक है और सुनना सुनना तुम्हारी मजबूरी है, तो ये चलता रहेगा। बड़ा प्यारा सा रिलेशन है, हमें बड़ा आनंद है। जब हम छोटे थे हमें बहुत डांट पड़ी थी, तो बड़े होके बदला आप ही से लेंगे। But even then if you felt anything wrong, keep feeling. लेकिन अगर व्यवस्थाओं में कहीं कोई गलती रही या कमी रही या आप आपको कहीं कुछ मिस लगा, तो उसके लिए मैं seriously from the bottom of my heart I would like to say sorry. हमने अपनी तरफ से कोशिश की कि आपको बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करवा सकें, लेकिन तब भी अगर कोई कमी रही तो फिर जोर से क्लैप करो। बहुत सारा काम किया, बहुत मेहनत की, लेकिन तब भी फ्रेश रहे क्योंकि एनर्जी प्लेयर्स की थी जो हमें ट्रांसफर हो रही थी। God bless you all, always be happy. और आप सभी स्पेशल गेस्ट को thank you so much. कुछ लोग बुलावे पे और कुछ लोग हमारी किस्मत पे यहाँ पधारे, thank you so much. बस ऐसे ही आते रहो। मेरे बच्चे ऑन टॉस थे, वो स्टूडेंट्स नहीं, मेरे टीचर्स, मैं उनकी बात कहूँगी। हम सब हमेशा बैक स्टेज काम करते हैं और ये जिन टीचर्स ने आपको टोकन नहीं दिए वो गुस्सा मेरे लिए रखना, क्योंकि वो लोग सिर्फ मेरे नहीं कहने पे टोकन नहीं दे रहे थे। अदरवाइज उनके दिल में दुख हो रहा था कि मैम किसी को टोकन नहीं दे करके जब वापस भेजते हैं अच्छा नहीं लगता, लेकिन क्या करें, सिस्टम है, जो डिसिप्लिन है वो है।
बाल भारती इंटरनेशनल स्कूल में आयोजित राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता का समापन समारोह इस समय हो रहा है।
डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरीज प्लीज, जो लोग जा चुके हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आज आखिरी दिन आपने देखा बहुत सारे फाइनल मैच खेले गए और सभी gold, रजत और silver medal यहाँ प्रदान किए जा रहे हैं।
My volunteers, I want to see you just in left side of left side of mine. All the volunteers, commerce and arts students, I would like to see you left side, please.
आपने देखा चूरू की टीम ने काफ़ी गोल्ड मेडल जीते हैं, इसके अलावा silver medal और कांस्य पदक पर भी उन्होंने कब्जा किया है।